स्पर्ष मिल्टी स्पेश लिटी हॉस्पिटल अब दे रहा है फुल टाइम विश्यशक्यों की देख रेक में सर्वशिट एन आई सीउ एवं पी आई सीउ की सुविधा यानि नवजात एवं बच्चों की गंबीर विमारियों का इलाज अब आपके अपने शहर में साथ ही पर हेल्थ पैकेज की सुविधा स्वर्ष मिल्टी स्पेश लिटी हॉस्पिटल एक हैसाज अपने पन का कि बमजारं बावाल के मामिय में घीव आर्मी के बाद अपिलिस की नजर घृम क्रांती वीर शंगठन पर पढ़ गई है अब जो हैं बहुं क्रांती वीर्श जो संगठन है उसके पदादीकारियों की गृफतारी की जा रही है और वी ती रोज दो बड़े पदादेकारिय की ग्रिफतारी हुई है नमस्कार मैं हूँ मैं चत्रुवेदी और आप देख रहे हैं तीरंदाज बलोदा बजार बवाल 10 जून का जो प्रिक्रण है वो सब के जहन में अभी भी ताजा है और उस बवाल के बाद जो है जो ग्रिफतारियों का सिल्चला है वो थमने का नाम न स्जो कर दी थी और अपनी प्रारंविक जाच में तीन संगठनों को इस पूरे बवाल के पीछे जिम्म्मेदार बताया था और वो तीन संगठन थे भीम आर्मी भीम रेजीमेंट और भीम कन्ति अँब टीन संगठनों को लेकर के पुलिस आ मादना था कि इन सभी लोग ने जो है मिलकर के इस पूरे बवाल को अंजाम दिया या इस बवाल के पीछे इनी संगठनों के लोग जो है शक्रिये रूप से भूम का निभा रहे थे उसमें एक वज़े ये भी थी कि पुलिस उन लोगों को चिन्नित कर रही थी जोनोंने आंदोलन का आयोजन किया था लोगो सबी को किस पूरे बवाल के पीछे माना था इसके बाद पुलिस ने CCTV फुटेज और सोचल मीडिया पर बायर रहे वीडियो के आदार पर लोगों की पहचान करना सुरू किया था पुलिस इसके पहले भीम आर्मी के प्रवेसध्यक्स महामंत्री कारकार्णी सदर्स उपाध प्रवेसध्यक्स और अन्यपदादिकारियों को सलाकों की पीछे भेच चुकी है अब इसके बाद जो है बारी आगई है भीम करांतिवीर संग्ठन की पुलिस ने बीते रोज भीम करंतिश्ण की दो बड़े पदादिकारियों को घृपतार किया है एक तो भीम करांतिवीर के उपाध्यक्ष है और दूसरा जो है भीम क्रांतिवीर की जो छात्र काई है उसका प्रदेश अध्यक्ष है आपको एक और चीज बता देते हैं कि भीम क्रांतिवीर संग्ठन के जो संस्थापक है कि सोर्ण वरंगे उनको पुलिस पहले ही ग्रिफतार कर चुकी है अब आप जो की यह जो है चात्र संग्ठन के जो है चात्र विंग जो है क्रांतिवीर की उसके प्रदेश अध्यक्ष है और दूसरे है संदीव और मोनू कोशले मोनू की उम्र जो है करीब 21 साल है और यह ग्राम धंधनी ठाना लवन के रहने वाले हैं यह जो है भीम क्रांतिवीर वीडियो पहली बार देख रहे हैं उनको रिक्वाल करने के लिए बता दें कि 10 जून को एक बड़ा बबाल बलोदा बजार में हुग रहा था सपनामी समाज का जो पवित्र स्थल है गिरोध पुरी वहां पर पवित्र जयर्थ खंब को नुक्सान पहुचाया गया था उसको क संहुने जयंत खंप को काता है हाला कि संद्र कृण बा है कि सुर्ट कर रहे हैं नहीं कर रहे थे हित्ला मिय act के लोगों का कहना था किस मामलें की सी बिए जाज होनी जाहिए हाला की सरकार ने निया आएयग जाज की तो सदूआ कर दी समाज की जूती भीड को देखते हुए काफी मात्रा में पुलिश बल की तैनाती की थी लेकिन जब प्रदर्शन के बाद धर्ना के बाद सप्कामी समाज के लोग कलेक्टेट की और बढ़ते हैं तो इतने बड़ी भीड के सामने पुलेश और प्रसासन के इंतिजान छोटे प करते हैं और पूरे कलेक्टेट और रेस्पी ओफिस में आग लगा देते हैं उसका नतीजा यह होता है कि करीब सब्सक्रा चार पहिया गायन बाहन पूरी तरीके से जल जाते हैं घाईसों के करीब बाहनों को लुक्सान फोचता है कलेक्टेट पतर के कई दो भागों के जरूरी कागजात पूरी तरीके से जल करके नश्ट हो जाते हैं। इसके बाद शुरू होता है पुलिस का एक्षन। और पुलिस अपने एक्षन के बाद तीन संग्ठनों को इस पूरे बवाल के पीछे या लोगों को उक्साने के मामने में जिन्मेदार मानती है। और वो तीनों संग्ठन जासामने पहले बताया कि भीम आर्मी, भीम रेजिमें और भीम क्रांतिवीर संग्ठन है। इनके फदादिकारी की गर्टतारी शुरू होती हैं। भी मिर्य जिमेंग से जुड़े हूई लोगों की गिरिफतारी शुरूँ हो सकती है। इसके अलाबा जाच का दाएरा भी बढ़ता जा रहा है। पुलिस बलबाबाजार के अलाबा आसपास के जिलों और जिन जिन जिलों से ऐसे लोग आये थे की जा रही है इस पूरे प्रकरण के दौरान लूपाट के मामले भी सामने आये थे और उनको भी जुखे जुपाट करने वाले हैं उनको भी चिन्नित करके उनकीषतारियां की जा रही है तो इस प्रकार से अब तक बलौदा बजार बावाल मामले में पुलिस अब तक 158 में इसको लेकर के आग्रोश था इस पूरे बावाल के बाद सपनामी समाज की समर्थन में चंद सेकर रावर चार जुलाई को बटगाओं पहुंचे थे वहां और एक सभा की थी इसके बाद ऐसा लगा था कि इस संभोता फुलिस कुछ नर्मी बरते लिए लेकिन ऐसा कुछ लेंगा कानून अक्रा काम कर रहा है और आरोपियों की गरिफदारी जारी है जारी है आप तीरंदाज को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले और बेल आइकोन को जरूर दबाद है ताकि आपके पास जैसे ही ख़बर डले नोटिफिकेशन पहुच पाए तमस्कार